Hello Friends, मैं संतोष कुमार Digital Kstar आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे Mobile से एक प्रोफेशनल YouTube channel create करेंगे। फ्रेंड्स, मैं YouTube channel create करना बहुत ही इजी एंड सिंपल स्टेप्स में बताऊंगा ताकि आपको कोई भी परेशानी नहीं हो और आप एक प्रोफेशनल YouTube channel create कर पाए। सो फ्रेंड्स, बिना टाइम गवाए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं।
Let the darkness take control.
Friends, यदि आप Mobile से डायरेक्ट YouTube channel create करेंगे तो आप अच्छा से क्रिएट नहीं कर पाएंगे। अगर आपको अच्छा से प्रोफेशनल YouTube channel create करना है फ्रेंड, आपको गूगल में जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है YouTube अकाउंट। ठीक है, YouTube अकाउंट गूगल में आपको टाइप करना है। ठीक है, जब यहाँ पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लिंक आ रहा है अकाउंट YouTube, इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करिएगा तो गूगल में आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। देखिए इस तरह से आपका YouTube अकाउंट गूगल में शो होगा। ठीक है, मैं आपको इसको थोड़ा जूम करके बता देता हूँ। देखिए इस तरह से आपको शो होगा। ये डेस्कटॉप मोड में हर कुछ व्यू होगा आपको। तो आपको देखिए यहाँ सबसे कॉर्नर पे है आपका चैनल। ठीक है, यहाँ पे है, इस पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करिएगा तो इस तरह से ये ओपन होगा। आप देखिए यहाँ पे स्विच सबसे फर्स्ट है your channel. ठीक है, your channel पे क्लिक करिएगा तो आपका चैनल शो होगा। उसके बाद फ्रेंड्स है परचेस एंड मेंबरशिप, ये अभी आपको नहीं समझना है। क्रिएटर स्टूडियो, ये भी नहीं समझना है। ठीक है, स्विच अकाउंट, यहाँ देखिए अगर आपका ये अकाउंट नहीं है, अगर दूसरा है तो आप स्विच अकाउंट पे क्लिक करके वो अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, जब सेलेक्ट करिएगा तो फिर इसी तरह से पेज आपको ओपन होगा। अब आपको जाना होगा your channel में। ठीक है, सबसे पहले आपको your channel में जाना है, तो your channel पे क्लिक कर लीजिए। जब your channel पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से आपका चैनल ओपन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स देखिए कि आपका चैनल यहाँ पे शो हो रहा है। ओके, और यहाँ पे देखिए दो ब्लू बटन दिख रहा है। फर्स्ट है देखिए, एक है कस्टमाइज चैनल, ठीक है, और दूसरा है मैनेज वीडियो। तो अभी तो आपको YouTube channel create ही करना है। ठीक है, तो आपको कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करना होगा, तो कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करिए। जब फ्रेंड्स आप उस पे क्लिक करिएगा तो आप YouTube के कस्टमाइजेशन पेज पे चले जाइएगा। फ्रेंड्स देखिए कस्टमाइजेशन चैनल पे आप क्लिक कर देते हैं तो इस तरह से कस्टमाइजेशन का पेज ओपन हो जाएगा। देखिए आपको दो स्टेप में YouTube channel क्रिएट करना है, ठीक है, दो स्टेप में। एक है जो आपको कस्टमाइजेशन से करना है। आपको फर्स्ट स्टेप ध्यान रखना होगा कि आपको जब आप चैनल में जाइएगा YouTube channel में, तो आपको कस्टमाइजेशन पे क्लिक करना है। जब आप कस्टमाइजेशन पे क्लिक करिएगा तो ये पेज कस्टमाइजेशन का शो होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको तीन काम करना है, देख रहे हैं यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन शो हो रहा है। चैनल कस्टमाइजेशन में तीन ऑप्शन आपको शो हो रहा है। फर्स्ट है लेआउट, सेकेंड है ब्रांडिंग और थर्ड है बेसिक इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं लेआउट, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए video spotlight, add a video to the top of your channel home page. जब आप यहाँ पे वीडियोस कोई ऐड कीजिएगा तो कोई भी व्यूअर्स आपके चैनल पे जाएगा तो उसको एक वीडियो शो होगा, जो वीडियो आप ऐड कीजिएगा, ठीक है। Channel trailer for people who have not subscribe, मतलब आपको एक चैनल का ट्रेलर डालना होगा जो सब्सक्राइब नहीं किया, आपका वीडियो देख लिया और आप सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको वो फिर से वीडियो शो होगा, ठीक है। और फिर सेकंड है featured video to returning subscriber, जो सब्सक्राइब कर लिया उसको ये वीडियो शो होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फीचर्ड वीडियो आपको ऐड करना है यहाँ से, ठीक है। तो अभी आपको चैनल क्रिएट करना सीखना, बाद में आप ऐड करिएगा। और यहाँ पे जो भी आप वीडियो अपलोड कीजिएगा सब यहाँ पे शो होगा। इतना आपको समझ में आया गया कि लेआउट क्या होता है। उसके बाद लेआउट समझने के बाद फ्रेंड जो नेक्स्ट स्टेप है वो है ब्रांडिंग का। ब्रांडिंग में आपको तीन चीज बनाना है, ठीक है। एक आपका यहाँ पे देखिए लोगो हो गया, ठीक है, देखिए पिक्चर यहाँ पे लोगो हो गया। सेकेंड आपको बैनर इमेज हो गया और थर्ड वाटर मार्क हो गया। तो तीनों को स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। फ्रेंड फर्स्ट है पिक्चर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको या तो अपना पिक्चर डालना है अपने चैनल का, जो भी आपको लोगो डालना है यहाँ पे आप लोगो डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके चैनल का लोगो डालना है। सेकेंड है फ्रेंड बैनर इमेज। यदि आपको बैनर इमेज बनाने नहीं आता है तो मैं वीडियोस बनाया हूँ कि बैनर इमेज कैसे बनाए, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप बैनर इमेज बनाना सीख लीजिएगा, ठीक है। जब आप बैनर इमेज बना लेंगे तो यहाँ से आप डायरेक्ट अपलोड कर लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे है अपलोड का ऑप्शन, यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो अपलोड का ऑप्शन शो होगा, जो इमेज आप सेव करके रखे हैं, ठीक है। यहाँ से आप बैनर इमेज अपलोड कर सकते हैं।
उसके बाद फ्रेंड है वाटर मार्क। यदि आपको वाटर मार्क बनाना नहीं आता है तो मैं वाटर मार्क का भी वीडियो अच्छा से बना दिया हूँ, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वाटर मार्क बनाना भी सीख लीजिएगा, ठीक है। और वाटर मार्क से क्या-क्या बेनिफिट्स है वो सब कुछ बताया हूँ इस वीडियो में, आप वो देख के अच्छा से बना लीजिएगा और यहाँ से आप अपलोड कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए ब्रांडिंग कंप्लीट हो चुका है। तीन स्टेप में जो सेकेंड स्टेप था वो branding and friend branding complete होने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो है बेसिक इंफॉर्मेशन का, ठीक है। तो अब बेसिक इंफॉर्मेशन पे चलते हैं। बेसिक इंफॉर्मेशन में आने के बाद यहाँ पे देखिए चैनल नेम एंड डिस्क्रिप्शन। यहाँ देखिए आपका जो भी चैनल का नेम सही है तो आप चैनल का नेम यही रहने दीजिए, नहीं आपको चेंज करना है तो पेंसिल के बटन पे क्लिक करके आप चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको चेंज रखना है आप यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आपके चैनल का डिस्क्रिप्शन आपको लिखना होगा। आपको जो लिखना है, आपका चैनल किस कैटेगरी से है, आप अपने चैनल पे क्या-क्या करते हैं, क्या सिखाते हैं अपने चैनल पे, ठीक है। तो आपको अपने चैनल का डिस्क्रिप्शन लिखना होगा इसमें। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे ऐड लैंग्वेज का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे लैंग्वेज भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद देखिए ओरिजिनल लैंग्वेज आपका क्या है, मैं इसको थोड़ा बड़ा करके बता देता हूँ। तो जो भी आपका ओरिजिनल लैंग्वेज है, इंग्लिश है, हिंदी है, जो भी है, आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और इसको और देखिए ट्रांसलेशन लैंग्वेज, तो मैं यहाँ पे इंग्लिश डाल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपको अपने चैनल का नाम डालना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है, ठीक है। मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, आप ये समझ गए। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके चैनल का यूआरएल शो हो रहा है, यहाँ से आप कॉपी करके किसी को अपने चैनल का यूआरएल भी सेंड कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देखिए ऐड लिंक पे जाइए, यहाँ पे आपको अपने फेसबुक, इंस्टाग्राम, जो भी सोशल मीडिया अकाउंट है यहाँ पे उसका लिंक डाल देंगे तो आपके बैनर इमेज के नीचे में शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिंक टाइटल, जैसे आपको फेसबुक का डालना है तो यहाँ पे फेसबुक टाइप कर लीजिए और यहाँ पे फेसबुक का लिंक कॉपी करके यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है। इस तरह से आपको डालना होगा। फ्रेंड जब आप लिंक डाल लेंगे तो यहाँ पे देखिए लिंक्स ऑन बैनर, आप कितना लिंक शो करना चाहते हैं बैनर पे। अगर आप पांच लिंक डालना चाहते हैं तो पांच रहने दीजिए, अगर एक लिंक डालेंगे तो एक लिंक रहने दीजिए, दो लिंक रह-, जितना भी आप लिंक डालेंगे उतना लिंक सेलेक्ट कर लीजिए और वो लिंक डाल दीजिए। फेसबुक का डालिएगा, इंस्टाग्राम, यदि आपके पास वेबसाइट है तो वेबसाइट का डाल दीजिए, ठीक है। जो भी लिंक है आप डाल दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डालना है, ठीक है। देखिए सबसे नीचे है, यहाँ पे देखिए ईमेल एड्रेस का पूछ रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालना है। तो यहाँ पे डालने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको पब्लिश पे क्लिक करना होगा, ठीक है। देखिए ये मैं नहीं भरा हूँ, इस वजह से इस तरह से रेड बटन शो हो रहा है। तो जब आप ये तीन स्टेप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको यहाँ पे पब्लिश का बटन शो हो रहा है, तो यहाँ पे आप पब्लिश पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। एक स्टेप कंप्लीट हो गया कि कस्टमाइजेशन से कैसे चैनल क्रिएट करें, ठीक है। इतना कस्टमाइजेशन कंप्लीट हो चुका है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है फ्रेंड्स, वो अब हमको सेटिंग में जाके करना होगा, ठीक है। ये स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब हमको सेटिंग ढूंढना है कि सेटिंग कहाँ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे में देखिए लेफ्ट साइड सबसे नीचे में आपको सेटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है। देखिए यहाँ सेटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है, तो सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। आप जो नेक्स्ट स्टेप करेंगे, सेकेंड स्टेप, यहीं पे हर कुछ करेंगे और उसके बाद यहीं पे आपको सब कुछ करना है। उसके बाद चैनल आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे जनरल शो हो रहा है, उसके बाद channel, upload defaults, permissions, community and agreements, ये सबको कंप्लीट करना है। सबसे पहले हम जनरल को देखते हैं। तो जनरल पे आपको यहाँ पे दिखा रहा है कि करेंसी, तो इंडिया में रहते हैं तो इंडिया का करेंसी दीजिए, जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ का करेंसी सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं पहले सबसे पहले करेंसी सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे इंडियन रुपीस में डाल देता हूँ। देखिए यहाँ पे इंडियन रुपीस हो रहा है, इंडियन रुपीस डाल देता हूँ। इंडियन रुपीस डालने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना होगा, ठीक है। सेव पे क्लिक कर दीजिए, बड़ा कर लेते हैं और यहाँ देखिए सेव पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। जब आप सेव पे क्लिक करिएगा तो फिर से कस्टमाइजेशन में आपको ले आएगा। फिर से आपको सेटिंग में जाना है। जितना स्टेप आप सेव करिएगा उतना स्टेप आपको कस्टमाइजेशन ऑप्शन में ले आएगा। तो फिर से आपको सेटिंग में जाना होगा, ठीक है। जनरल ऑप्शन में कंप्लीट कर लिया, देखिए कंप्लीट हो गया, यहाँ पे सेव भी कर लिया। अब आपको चैनल पे जाना है, सेकेंड ऑप्शन चैनल पे जाना है। चैनल पे जाने के बाद देखिए यहाँ पर भी आपको तीन ऑप्शन शो हो रहा है, एक है बेसिक इंफॉर्मेशन, एक है एडवांस सेटिंग्स एंड जो तीसरा है वो है फीचर एलिजिबिलिटी, ठीक है। तो तीनों स्टेप्स को बारी बारी से देखते हैं। जो फर्स्ट स्टेप है यहाँ पे बोल रहा है कंट्री ऑफ रेसिडेंस, मतलब आप किस देश में रहते हैं। आप जिस देश में रहते हैं, जिस कंट्री में रहते हैं, उस कंट्री को आप सेलेक्ट कर लीजिए।
तो मैं इंडिया में रहता हूँ तो इंडिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसको सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे कीवर्ड्स डालना होगा, ठीक है। तो कीवर्ड्स आप कैसे डालेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स कीवर्ड्स के लिए आप गूगल को ओपन कर लीजिए और यहाँ पे एक वेबसाइट आपको टाइप करना है, rapid tags, R A P I D T A G S, rapid tags आपको ओपन करना है, ठीक है। इसको एंटर कर लीजिए। उसके बाद देखिए इस पर क्लिक कर लीजिए, रैपिड टैग्स को ओपन करना है आपको। यहाँ पे आपको साइन अप लॉगिन करने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। आप यूज़ टूल्स फॉर फ्री इस पर क्लिक कर लीजिए और आपका चैनल किस कैटेगरी से है, ठीक है, अपने चैनल पे आप क्या डालेंगे। एज फॉर एग्जांपल आप फनी वीडियोस डालेंगे या मैं डिजिटल मार्केटिंग का कोर्स डालता हूँ, या आप ब्लॉगिंग डालेंगे, या आप गेमिंग रिलेटेड वीडियोस डालेंगे, जो भी आपको डालना है। कीवर्ड्स इसलिए डाला जाता है फ्रेंड्स क्योंकि अगर कोई बंदा सर्च करता है YouTube में तो आपका वीडियोस भी उसको शो होगा, इसलिए आपको कीवर्ड्स डालने का ज़रूरत पड़ता है। जैसे कि आपको डिजिटल मार्केटिंग डालना है या आपको कुछ भी डालना है, तो जैसे डिजिटल मार्केटिंग कोर्स के लिए मैं सर्च कर लेता हूँ, तो यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग कोर्स डालूंगा और एंटर पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा कीवर्ड्स शो हो रहा है। इस कीवर्ड्स को आपको कॉपी करके वहाँ पे डालना है ताकि कोई सर्च करेगा तो आपका वीडियोस भी आएगा। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। फ्रेंड्स आपको वहाँ से कीवर्ड कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। इतना समझ गए कि कीवर्ड्स क्यों डालना है। अगर कीवर्ड्स नहीं डालिएगा तो सर्च रिजल्ट में नहीं आएगा। अगर कोई YouTube पे सर्च करता है कि डिजिटल मार्केटिंग कोर्स, तो अगर आप कीवर्ड्स नहीं डालेंगे तो आपका चैनल नहीं आएगा सर्च में, ठीक है। कीवर्ड्स डालने के बाद देखिए फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है। फिर से आपको कस्टमाइजेशन में ले जाएगा, फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करके इस पे आना है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया। अब सेकेंड स्टेप है एडवांस सेटिंग। एडवांस सेटिंग पे क्लिक करते हैं। फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना ऑडियंस सेलेक्ट करना है, आप किड्स के लिए बना रहे हैं या एडल्ट के लिए बना रहे हैं, ठीक है। तो ये किड्स के लिए नहीं है तो मैं नो पे क्लिक करूँगा, ठीक है। उसके बाद मैं नीचे जाऊँगा, ठीक है। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए आप सब्सक्राइबर आप दिखाना चाहते हैं या नहीं, ठीक है। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं दिखाना चाहते हैं तो इसको अनटिक कर दीजिए, ठीक है। और अगर दिखाना चाहते हैं तो टिक कर दीजिए, ओके। उसके बाद फ्रेंड्स अब यहाँ पे देखिए एडवर्टीजमेंट्स, तो डिसेबल इंटरेस्ट बेस्ड एड्स, मतलब इंटरेस्ट बेस्ड एड डिसेबल कर दीजिए, मतलब वो नहीं दिखेगा, कुछ भी ऐड आपको दिखेगा नहीं, तो आप जो भी YouTube पे सर्च कीजिएगा उसी तरह का ऐड दिखेगा, ठीक है, इसको आपको ज़रूरी नहीं है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये स्टेप कंप्लीट हो गया है, इसको आपको सेव कर लेना है, ठीक है। सेव करने के बाद फिर से कस्टमाइजेशन में जाइएगा और फिर से आपको सेटिंग में जाके यहाँ पे आना है, चैनल में क्रिएट क्लिक कर, ठीक है। अब सेकेंड स्टेप कंप्लीट हो जाने के बाद आपको जो थर्ड स्टेप है वो है फीचर एलिजिबिलिटी, ठीक है। फीचर एलिजिबिलिटी मीन्स क्या होता है कि आपको यहाँ पे अपने चैनल को वेरीफाई करना होगा कि आपका चैनल है कि नहीं। तो आपको यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर का ज़रूरत पड़ेगा। अगर आप वेरीफाई नहीं करेंगे तो आप कस्टम Thumbnail नहीं लगा पाएंगे मोबाइल से, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट स्टेप आपको इनेबल ही रहेगा और सेकेंड स्टेप में आपको मोबाइल वेरिफिकेशन करना होगा। तो यहाँ पे देखिए ये इनेबल है, मतलब मैं कर चुका हूँ। फिर जब आप क्रिएट करेंगे तो आपको ये ग्रीन बटन नहीं शो होगा क्योंकि आपका चैनल वेरीफाई तब नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपको वेरीफाई करना होगा। जब आप इस पर क्लिक करिएगा तो आपको वो पेज ओपन हो जाएगा जहाँ से आप वेरीफाई करेंगे। आपको सिंपली आपको नंबर डालना है और ओटीपी जो आएगा वो ओटीपी डाल के सबमिट कर देना है, सेव कर देना है, ठीक है। तो वो वेरीफाई होगा। अगर आपको तब भी करने में दिक्कत हो रही है तो इसका भी मैं अच्छा से वीडियो बनाया हूँ, वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख के आप अच्छा से वेरीफाई कर लीजिएगा, ठीक है। अब यदि वेरीफाई नहीं करते हैं तो कौन कौन सा ऑप्शन आपको नहीं करने देगा, देखिए कौन कौन सा फीचर नहीं देगा। तो videos longer than fifty minutes, fifteen minute से ज़्यादा आप अपलोड ही नहीं कर पाइएगा, ठीक है। और जो सेकेंड है कस्टम Thumbnail, आप कोई Thumbnail क्रिएट करके नहीं डाल सकते हैं, जो YouTube का मन होगा आपसे आपके वीडियो से Thumbnail ले लेगा वही डाल देगा, ठीक है। और सेकेंड है लाइव स्ट्रीमिंग, आप जा ही नहीं सकते हैं किसी भी चीज़ से नहीं, मोबाइल से तो तब जाइएगा जब आपका एक हज़ार सब्सक्राइबर होगा, आप लैपटॉप से कंप्यूटर से भी नहीं जा सकते हैं। Appeal appealing content ID claims, ठीक है, आईडी के लिए भी आप क्लेम नहीं कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए ये स्टेप कंप्लीट करने के बाद फिर से आपको सेव करना होगा, ठीक है। देखिए ये तीनों स्टेप मैंने कंप्लीट कर लिया है और सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको फिर से यही कस्टमाइजेशन पे ले आएगा, तो फिर से आपको सेटिंग पे क्लिक करके और इस ऑप्शन में आना है। देखिए मैं चैनल भी देख जनरल भी कंप्लीट कर लिया, चैनल भी कंप्लीट कर लिया, ठीक है। इसका तीन स्टेप था, तीनों स्टेप कंप्लीट कर लिया। फिर जब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है अपलोड डिफ़ॉल्ट। अपलोड डिफ़ॉल्ट क्या होता है कि जब आप कुछ भी अपलोड करने जाइएगा ना तो जो कुछ भी यहाँ पे सेव करिएगा वो सब कुछ आपको वहाँ पे अपने आप आ जाएगा। यदि वही रहने देना चाहते हैं तो वो रहने दीजिएगा, नहीं तो आपको चेंज करना है तो चेंज भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे नहीं करिएगा तो भी चलेगा। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पे अपलोड डिफ़ॉल्ट्स पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो होगा।
ठीक है, एक है देख बेसिक इंफॉर्मेशन एंड सेकेंड है एडवांस सेटिंग। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे टाइटल डालना होगा, तो आपके हर एक वीडियोस का टाइटल अलग अलग होगा, ऐसा नहीं है कि सेम ही टाइटल होगा, नहीं होगा, अलग अलग होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे टाइटल मत डालिए, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन भी अलग अलग होगा, तो डिस्क्रिप्शन भी आप मत डालिए। जब आप अपलोड कीजिएगा तभी टाइटल और डिस्क्रिप्शन डालिएगा, ओके। यहाँ पे ये दोनों मत डालिए अभी। उसके बाद फिर विजिबिलिटी, विजिबिलिटी आप प्राइवेट रखना चाहते हैं, पब्लिक रखना चाहते हैं या अनलिस्टेड रखना चाहते हैं, तो आपको ऑब्वियसली पब्लिक पे क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे टैग्स डालिए, तो ये अपलोड डिफॉल्ट है, यानी टैग डालिएगा नहीं वाला तो यही वाला रहेगा। देखिए पब्लिक विजिबिलिटी कर दीजिए तो हमेशा कुछ भी आप अपलोड करिएगा तो वो पब्लिक ही रहेगा, ठीक है। अब वहाँ पे भी ऑप्शन रहता है चेंज करने का, वहाँ पर भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो टैग्स आप डाल दिए हैं वही टैग्स रहेगा, तो आपको बार बार टैग्स भी चेंज करना होगा, टाइटल डिस्क्रिप्शन हर कुछ चेंज करना होगा। तो टैग्स भी वही स्टेप आपको दोहराना है, आपको रैपिड टैग्स में जाना है, वहाँ से आपका जो भी वीडियोज़ है उस वीडियो के रिलेटेड आपको टैग्स जो भी कीवर्ड्स होगा वहाँ पे सर्च करना है और जो भी टैग्स दिखेगा कीवर्ड्स दिखेगा वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे आपको डाल देना है, ठीक है। टैग्स डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेव करना होगा, ठीक है। सेव करने के बाद फिर से आप उसी कस्टमाइजेशन के पेज पे चले जाइएगा, फिर से आपको सेटिंग पे आना होगा। मोबाइल से थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, समझे, इस वजह से इस ऐसा हो रहा है। तो फिर से आपको अपलोड डिफ़ॉल्ट्स पे जाना है। दो स्टेप था तो एक स्टेप कंप्लीट कर लिया, अब सेकेंड स्टेप देखते हैं। अब एडवांस सेटिंग, एडवांस सेटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बहुत कम ही चेंजेस करना होगा। देखिए लाइसेंस स्टैंडर्ड YouTube लाइसेंस, ठीक है, आपको यही रहना है। कैटेगरी आपका क्या है, ठीक है, किस कैटेगरी का आपका वीडियोज़ है, ठीक है। जब आप अपने चैनल पर वीडियोज़ अपलोड कीजिएगा तो किस कैटेगरी का है, तो कैटेगरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो कैटेगरी पे क्लिक कर लीजिए। अगर डिजिटल मार्केटिंग का तो एजुकेशन का है तो एजुकेशन में सेलेक्ट कर लूँगा। आपको हर एक वीडियो में कैटेगरी चूज करना है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपका वीडियो का लैंग्वेज क्या है। वीडियो का लैंग्वेज इसलिए पूछ रहा है क्योंकि आपका जो वीडियोज है वो किस तरह के लोग देखते हैं, कौन सा ऑडियंस देखते हैं, तो उसको भी शो होगा ताकि आपका वीडियोस रैंक हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे वीडियो लैंग्वेज भी सिलेक्ट करना होगा, तो इस पर क्लिक कर लीजिए, जो भी आपका लैंग्वेज है वो लैंग्वेज डाल दीजिए। हिंदी है तो हिंदी डाल दीजिए, इंग्लिश है तो इंग्लिश डाल दीजिए। मैं यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कैप्शन सर्टिफिकेशन पे आपको नन ही रखना है, कुछ नहीं डालना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे टाइटल और डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज पूछ रहा है, तो आप इंग्लिश रखना चाहते हैं, इंग्लिश में टाइटल लिखेंगे या हिंदी में लिखेंगे, ठीक है, तो वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। उस पर क्लिक कर लीजिए और हिंदी में लिखेंगे तो हिंदी डाल दीजिए और इंग्लिश में लिखेंगे तो इंग्लिश डाल दीजिए, ठीक है, यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। फ्रेंड जो नेक्स्ट स्टेप है अब है कमेंट्स का, ठीक है, तो आप कमेंट्स सबको दिखाना चाहते हैं या नहीं, तो इस पर क्लिक करिए। देखिए कितना ऑप्शन, चार ऑप्शन हो रहा है। ऑल ऑल कमेंट्स, सब कमेंट्स आएगा, ठीक है। Hold potentially in inappropriate comments, ठीक है। उसके बाद hold comments for review, disable comments, आपको सब कमेंट्स दिखाना है, ठीक है, तो आप ऑल कमेंट्स पे क्लिक करिए। डिसेबल कोई कमेंट्स नहीं चाहिए तो डिसेबल पे क्लिक करिए, ठीक है, ऑल कमेंट्स पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे बोल रहा है कि आप वीडियोस पर लाइक डिसलाइक दिखाना चाहते हैं कि नहीं। अगर नहीं दिखाना चाहते हैं तो अनटिक ही रहने दीजिए, और दिखाना चाहते हैं तो टिक कर लीजिए, ठीक है। ये करने के बाद फ्रेंड्स आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर से आपको कस्टमाइजेशन के पेज पे ले आएगा, फिर से आपको सेटिंग में जाना होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तीन स्टेप्स कंप्लीट कर लिया, जनरल, चैनल, अपलोड डिफॉल्ट्स, अब है परमिशंस। तो परमिशंस में कुछ नहीं है, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, कम्युनिटी कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, कुछ भी नहीं आपको यहाँ पे करना है। एग्रीमेंट्स यहाँ पर भी आपको कुछ भी नहीं करना है। दैट मीन्स आप एक प्रोफेशनल चैनल क्रिएट कर लिए। फ्रेंड्स आई होप कि आप एक प्रोफेशनल चैनल क्रिएट करना सीख गए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए। अगर सच में आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला और इस चैनल पे जो भी वीडियोज़ है उससे सीखने को मिलता है तो फ्रेंड्स आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही एंड बने रहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।